हेलो दोस्तों, मैं कुंदन कुमार हमारे youtube channel KR Exam में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज क्लास टेंथ का भूगोल का पांचवा क्लास है, जिसमें आप लोग पढ़ने वाले हो भूगोल का जो पहला अध्याय है संसाधन एवं विकास, उसका part-5 आज होने वाला है। ठीक है दोस्तों, और इससे पहले चार पार्ट हो चुका है, तो जो जो विद्यार्थी पिछले चार पार्ट को नहीं देखे हो दोस्तों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको चारों पार्ट का लिंक मिल जाएगा, तो वो चारों को पहले जाकर जरूर देख ले ताकि आपको आज का क्लास अच्छी तरह से समझ में आ जाए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के क्लास को। और इससे पहले यदि अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हो तो नीचे में जो रेड कलर का बटन दिख रहा है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हर क्लास का नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है कि हमारे द्वारा जो आप लोगों का क्लास करवाया जा रहा है वो एन सी ई आर टी के बुक से करवाया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो यदि आपके पास में एन सी ई आर टी का या फिर यदि कोई भी कंपनी का बुक है तो उसको अपने सामने में ज़रूर रख ले। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों का जो चौथा क्लास जहाँ पर समाप्त हुआ था, ठीक है, चौथा क्लास जहाँ पर समाप्त हुआ था उसके बाद से आज होने वाला है, इसलिए मैं आपको दोबारा बोल दे रहा हूँ कि जो जो पिछले पार्ट को नहीं देखे हो, पिछले चार पार्ट को, तो आप लोग पिछले चार पार्ट को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो पहले चारों पार्ट को देख ले तभी आपको आज का क्लास समझ में आएगा। ठीक है दोस्तों, नहीं तो आपको बीच से कुछ समझ में नहीं आने वाला। ठीक है, और आप सभी को मालूम है कि आप लोगों को एक एक लाइन आप लोगों को पढ़ा के समझाया जा रहा है, इसलिए आप लोग अपने सामने में बुक को जरूर रख ले। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पिछला क्लास आप लोगों का समाप्त होने के बाद जो बचा था उसके बाद आप लोगों को पढ़ने वाले थे लाल और पीली मिट्टी के बारे में। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले लाल मिट्टी के बारे में देखते हैं। देखिए लाल मिट्टी जो है वो दक्कन के पठार, दक्कन का पठार जो है उसके पूर्वी और दक्षिणी हिस्सों में रवेदार आग्नेय चट्टानों पर कम वर्षा वाले भागों में विकसित हुई है। ठीक है दोस्तों, जहाँ पर कम वर्षा पाया जाता है, जहाँ पर वर्षा जो है वो बहुत कम होता है, तो उस तरह जगहों में लाल मिट्टी पाया जाता है। ठीक है, उसके बाद आगे बोल रहा है कि लाल और पीली मृदाएं, ठीक है, जो लाल और पीली मृदाएं हैं वो उड़ीसा, छत्तीसगढ़, ठीक है, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उसके बाद बता रहा है यहाँ नहीं, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य गंगा मैदान, ठीक है दोस्तों, मध्य गंगा मैदान के दक्षिणी छोर पर, के दक्षिणी छोर पर और पश्चिमी घाट के पहाड़ी पर पाई जाती है। ठीक है, उसके बाद आगे बोल रहा कि इन मृदाओं का लाल रंग जो है वो रवेदार आग्नेय और रूपांतरित चट्टान, ठीक है दोस्तों, रवेदार आग्नेय चट्टान है एक होता है, एक होता है रूपांतरित चट्टान होता है। ठीक है, तो इस प्रकार के चट्टानों में लोह धातु के प्रसार, ठीक है दोस्तों, लोह धातु के प्रसार के कारण होता है, क्योंकि दोस्तों जो लाल और पीली मिट्टा होता है, ठीक है, लाल और पीली मिट्टी, तो उसमें क्या होता है दोस्तों, सबसे ज़्यादा लोहे की मात्रा पाया जाता है, ठीक है, लोहा लोहा उसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है, इसलिए उसका रंग जो है लाल होता है। आप लोग सीधा बोल सकते हो कि लाल मिट्टी का रंग जो है वो लाल क्यों होता है, तो आपको बताना कि आयरन के कारण, ठीक है, मतलब लोहे के कारण। उसके बाद आगे बता रहा है इनका पीला रंग जो होता है वो जल योजन के कारण होता है, ठीक है, और पीला मिट्टी का जो रंग होता है पीला, वो होता है जल योजन के कारण, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे है दोस्तों लेटेराइट मिट्टी, ठीक है। देखिए अब लेटेराइट मिट्टी क्या होता है, देखिए लेटेराइट शब्द जो है वो ग्रीक भाषा से लेटर, ठीक है दोस्तों, ग्रीक भाषा के लेटर से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है ईंट, ठीक है दोस्तों, जिसका अर्थ क्या होता है ईंट। लेटेराइट मिट्टी को जो है इसका जो शब्द लिया गया है यह कहाँ से लिया गया, ग्रीक भाषा से शब्द से, जिसका जो है अर्थ होता है ईंट, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे बता रहा दोस्तों यहाँ कि लेटेराइट मिट्टी, ठीक है, लेटेराइट मिट्टी का निर्माण उष्ण कटिबंधीय तथा उष्ण कटिबंधीय जलवायु क्षेत्रों में आर्द्र तथा शुष्क ऋतुओं में एक ऋतुओं के एक के बाद एक आने के कारण होता है, ठीक है दोस्तों। पहले आता है आर्द्र, मतलब पहले बहुत ज़्यादा गर्मी, फिर जो है शुष्क ऋतुओं के आने के बाद एक के बाद एक आते रहता है, इसलिए बोल रहा है कि इसके कारण होता है। उसके बाद आगे बोल रहा है यहाँ कि यह भारी वर्षा से अत्यधिक निक्षालन, ठीक है, का परिणाम है। यह जो है लेटराइट मिट्टी का जो परिणाम निकलता है वह है भारी वर्षा से अत्यधिक, ठीक है, भारी वर्षा से मतलब बहुत ज़्यादा पानी होता है जहाँ पर, उसके निक्षालन के परिणाम होता है। उसके बाद बता रहा है कि लेटराइट मिट्टी से का अधिकतर जो है गहरी एवं अम्लीय, ठीक है दोस्तों, गहरी एवं अम्लीय होती है। इसमें सामान्यतः पौधे का पोषक तत्वों की कमी होती है, मतलब इसमें आप लोग देखोगे ज़्यादा इसमें पेड़ पौधा नहीं उगता, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं। आगे बता रहा कि यह, ठीक है, यह के बाद आगे है यह अधिकतर दक्षिणी राज्यों में, ठीक है दोस्तों, यह अधिकतर दक्षिणी राज्यों में जैसे महाराष्ट्र हो गया, पश्चिम घाट क्षेत्रों हो गया, उसके बाद उड़ीसा, पश्चिम बंगाल के कुछ भागों में तथा उत्तर पूर्वी प्रदेशों में पाई जाती है, जहां इस मिट्टी में पर्णपाती, ठीक है दोस्तों, ये वन का जो है प्रकार है, पर्णपात पर्णपाती वन और सदाबहार वन, ठीक है। तो इस प्रकार के वन इस प्रकार के मिट्टी में देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है यहाँ कि वहाँ इसमें ह्यूमस पर्याप्त रूप में पाया जाता है, ठीक है, लेकिन विरल वनस्पति के अर्ध शुष्क, अर्ध शुष्क उसके बाद बता रहा है यहाँ, देखिए दोस्तों आपको लेटेराइट मिट्टी का जो है चित्र आपको दिख रहा होगा, देखिए आपके सामने में, ठीक है। देखिए ये है लेटेराइट मिट्टी, आप लोग देख रहे हो कि साइड साइड में कुछ वन है जो कि सदाबहार सदाबहार वन रहता है, ठीक है। लेकिन देखिए ये ज़्यादातर भागों में आप देख रहे हो कि पेड़ पौधा नहीं उग रहा, ठीक है दोस्तों, ये है लेटेराइट मिट्टी। चलिए आगे देखते हैं।
आगे देखिए जो आपका लास्ट यहाँ पर कहाँ पर पढ़ा था, देखिए यहाँ पर आर्द्र शुष्क, आर्द्र शुष्क के बाद आपको आगे पढ़ना है कि पर्यावरण में, ठीक है, आर्द्र शुष्क पर्यावरण में इसमें ह्यूमस की मात्रा कम पाई जाती है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आगे बोल रहा है कि स्थल रूपों पर उनकी स्थिति के अनुसार, स्थल रूपों पर उनकी स्थिति के अनुसार उसमें अपरदन तथा भूमि निम्नीकरण की संभावना होती है, ठीक है। उसमें जो है भूमि निम्नीकरण जो होता है, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है, कि भूमि निम्नीकरण क्या होता है। तो आगे बोल रहा है कि मृदा संरक्षण, मृदा का किस तरह संरक्षण किया जाएगा। उसके बाद बोल रहा है मृदा संरक्षण की उचित तकनीकी, तकनीक अपनाकर इन मृदाओं पर कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में चाय और कॉफ़ी उगाई जाती है, ठीक है दोस्तों। कर्नाटक जो कि दक्षिण भारत का राज्य है, ठीक है, कर्नाटक हो गया, केरल हो गया, तमिलनाडु हो गया, तो ये सब जगहों में क्या होता है, चाय और कॉफ़ी उगाया जाता है, ठीक है, इस तरह के मिट्टी में। उसके बाद आगे बोल रहा है, आगे बोल रहा है यहाँ कि तमिलनाडु, ठीक है, यहाँ बोल रहा है कि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल की लाल लेटेराइट मृदाएं जो है काजू की फसल के लिए अत्यधिक उपयुक्त है, ठीक है दोस्तों। आपको एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है इस प्रकार का कि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल के लाल मिट्टी जो है वो किस प्रकार के फसल के लिए अधिक उपयुक्त है, तो आपको क्या बताना है दोस्तों कि काजू की फसल के लिए, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे दोस्तों अब मरुस्थलीय मृदा क्या होता है, चलिए देखते हैं। देखिए मरुस्थलीय मृदा, इसका नाम से ही पता चलता है दोस्तों, जहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है, ठीक है, जैसे कि राजस्थान हो गया, इस तरह जगहों में क्या होता है दोस्तों, पानी की बहुत कमी है, ठीक है, तो उस तरह जगहों में इस प्रकार का मिट्टी पाया जाता है। देखिए आगे क्या बताया यहाँ, देखिए यहाँ बता रहा कि मरुस्थलीय मृदा का रंग जो है वो लाल और भूरा होता है, ठीक है दोस्तों, उसका जो रंग होता है वो रेड और भूरा होता है। ये मृदाएं आमतौर पर रेतीली और लवणीय होती है, ठीक है दोस्तों, रेतीली होता है और लवणीय होता है। अम्ल क्षारक लवण के बारे में आपको साइंस का जो क्लास हुआ है उसमें आप लोगों को बता दिया गया, तो जो जो साइंस का भी क्लास नहीं देखे हो आपको जो है प्ले लिस्ट में जाके आप लोग साइंस का भी क्लास, सभी सभी विषयों का आप लोगों का क्लास चल रहा है, तो आप लोग जाके जरूर देख लें, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ आगे बता रहा है कि कुछ क्षेत्रों में, कुछ क्षेत्रों में क्या है कि नमक की मात्रा इतनी अधिक है कि झीलों से जल वाष्पीकृत करके खाने का नमक भी बनाया जा सकता है, ठीक है। मतलब जो मरुस्थलीय मृदा होता है, मरुस्थलीय मिट्टी के आसपास में जो भी झील रहता है, ठीक है, जिसमें थोड़ा थोड़ा पानी रहता है, पानी जमा हुआ रहता है, तो वो सब यदि सूख जाता है तो वहाँ पर नमक प्राप्त किया जा सकता है, इस प्रकार का होता है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है यहाँ कि शुष्क जलवायु और उच्च तापमान के कारण जलवाष्पन की दर अधिक होती है, मतलब वहाँ पर जो है धूप बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी होता है, जिस कारण से कोई मतलब कोई थोड़ा सा भी यदि पानी जमता हो कहीं पे तो तुरंत वह सूख जाता है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि मृदाओं में ह्यूमस और नमी की मात्रा कम होती है, ठीक है। उसके बाद मृदा मतलब वो जो है जो भूमि आपका मिलेगा मरुस्थलीय मृदा, वो आपको भींगा हुआ बहुत कम दिखेगा, अधिकतर आपको दिखेगा सूखा हुआ मिट्टी, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है यहाँ कि मृदा की सतह के नीचे कैल्शियम, मृदा के सतह के नीचे कैल्शियम, और देखिए ये आपको दिख रहा है चित्र, आपको दिख रहा होगा मरुस्थलीय मृदा का। देखिए एक एक कहीं कहीं पेड़ आपका उगा हुआ है, लेकिन देखिए किस तरह दिख रहा है चारों साइड, ठीक है। मरुस्थलीय कहीं कुछ नहीं दिख रहा, ठीक है। तो इस सब में आपका पानी जो है, पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है, ठीक है। आगे बोल रहा है यहाँ पर आपका जो बताया गया कि इसके नीचे कैल्शियम, कैल्शियम उसके बाद बता रहा है कि कैल्शियम की मात्रा बढ़ती चली जाती है, ठीक है। कैल्शियम की मात्रा जो है वो बढ़ती चली जाती है और नीचे की परतों में, नीचे की परतों में चूने के कंकर की सतह पाई जाती है। नीचे के परतों जब आप उसको खोदिएगा मिट्टी को तो अंदर में आप देखिएगा कि चूने का कंकर पाया जाता है उसमें बहुत ज़्यादा, ठीक है, जिसके कारण मृदा के जल अंत स्यंदन अवरुद्ध हो जाता है और इसके मृदा को सही तरीके से सिंचित करने कृषि योग्य बनाया जा सकता है, जैसे कि पश्चिमी राजस्थान में। देखिए मैंने अभी अभी आपको बोला कि राजस्थान में इस प्रकार का पाया जाता है मिट्टी, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे बोल रहा है दोस्तों आप वन मृदा के बारे में देखते हैं। अब वन मृदा क्या होता है, ठीक है। देखिए ये मृदाएं जो है वो आमतौर पर पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में पाया जाता है, ठीक है। जो जो क्षेत्र होता है जहाँ पर पहाड़ी क्षेत्र बहुत ऊंचा क्षेत्र होता है या फिर पर्वतीय क्षेत्र होता है, तो उस तरह क्षेत्रों में पाया जाता है वन मृदा, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि यहाँ जहाँ पर्याप्त वर्षा वन पाया जाता है, उपलब्ध है। उसके बाद इन मृदाओं के गठन के पर्व पर्वतीय पर्यावरण के अनुसार बदलाव आता है, ठीक है, बदलाव आता है। जैसे ही पर्वतीय पर्यावरण मतलब पर्वत का पर, कोई भी पहाड़ है, पहाड़ का पर्यावरण जिस तरह होगा उसी तरह का उसका जो मिट्टी का भी बदलाव आने लगता है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि नदी घाटियों में ये मृदाएं दोमट और सिल्टदार होती है। नदी घाटियों में ये जो वन मृदा होती है ये होता है दोमट और सिल्टदार होती है, परंतु ऊपरी ढालों पर इसका गठन मोटे कणों का होता है, ठीक है। लेकिन ऊपर ऊपर का जो भाग होता है वो थोड़ा मोटा टाइप का होता है, ठीक है। तथा हिमालय के हिमाच्छित हिमाच्छादित क्षेत्रों में इन मृदाओं का बहुत अपरदन होता है और ये अधिक सिक तथा अधिक सिक तथा मृद देखिए अधिक सिक तथा उसके बाद आपका जो है और इसके बाद बोल रहा है दोस्तों कि अपरदन होता है, ठीक है, अपरदन होता है और ये अधिशिलिक तथा अधिशिलिक तथा ह्यूमस रहित होती है, ठीक है। नदी घाटियों के निचली क्षेत्रों में जो नदी घाटी होता है उसका निचली क्षेत्रों में क्या होता है दोस्तों, तो नदी घाटियों के जो निचली क्षेत्र है उसमें क्या होता है, विशेषकर नदी सोपनों और जलोढ़ पंखों आदि में ये मृदाएं उपजाऊ होती है, ठीक है दोस्तों। जो नदी घाटी होता है, जितने भी नदी घाटी है उसके जो निचले हिस्सों में, ठीक है, जो नदी घाटी होता है उसके निचले हिस्सों में विशेषकर नदी सोपनों और जलोढ़ पंखों आदि में ये मृदाएं क्या होता है, उपजाऊ होता है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है दोस्तों तो अब आगे है दोस्तों मृदा अपरदन और संरक्षण, ठीक है। चलिए अब इसके बारे में देखते हैं कि मृदा अपरदन और संरक्षण क्या होता है, मृदा का जो अपरदन होता है और उसको किस तरह के संरक्षित किया जा सकता है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ बता रहा कि दोस्तों मृदा के कटाव और उसके बचाव, मृदा का जो कटाव होता है और उसके बचाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहा जाता है। आप इसको नोट करके क्वेश्चन बना के लिख लीजिएगा कि मृदा अपरदन किसे कहते हैं, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन का आंसर लिखना है कि मृदा के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहते हैं। उसके बाद बोल रहा है यहाँ कि मृदा के बनने और अपरदन की क्रियाएँ आमतौर पर साथ साथ होती है, मतलब बनबो करता है और अपरदन भी होता है, तो दोनों क्या होता है साथ साथ होता है और, और दोनों संतुलन होता है। परंतु मानवीय क्रियाओं, मतलब जो मानव द्वारा जो क्रिया किया जा रहा, करवाया जा रहा है, ठीक है, जो कुछ भी जैसे कि मानव द्वारा जितने भी करवा, जैसे कि पेड़ कटाई हो रहा है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा, तो इससे क्या हो रहा है दोस्तों मृदा का अपरदन हो रहा है जिसमें संरक्षण नहीं हो पा रहा, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि जैसे वनोन्मूलन, ठीक है, जो कि मैंने आपको बताया कि पेड़ पौधे की कटाई हो रहा है बहुत ज़्यादा, अति पशुचारण, बहुत ज़्यादा पशु चरा रहा, ठीक है, मतलब कम जगह में बहुत ज़्यादा गाय बकरी ए टू जेड जितना है पशु सभी को चरा रहा, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है आगे कि निर्माण और खनन इत्यादि के कई बार यह संतुलन भंग हो जाता है और प्राकृतिक तत्व जो है, जैसे प्राकृतिक तत्व जैसे, देखिए आपको यहाँ पर पहले आप चित्र इसको देख लीजिए कि मृदा का अपरदन कैसा होता है, आपको मैं समझा दे रहा हूँ चित्र के माध्यम से ताकि आपको याद रह जाए। देखिए दोस्तों यहाँ जो है, देखिए आपको यहाँ पर एक दिख रहा है, यहाँ पर कटा हुआ चिन्ह, ठीक है दोस्तों, ये आप ज़्यादातर बहुत जगह देखे होंगे जहाँ पर कभी देखते होंगे कि बारिश होता है बहुत ज़्यादा तो बहुत सारा खेत है, क्या होता है कि नीचे की तरफ मिट्टी जो है वो घंस जाती है, ठीक है, तो वही होता है मृदा अपरदन। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है, देखिए नीचे पानी बहाव है और ऊपर से देखिए मृदा का अपरदन हो रहा है, यहाँ भी फटा हुआ है, यहाँ भी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये सब जो है आपको जो चित्र दिख रहा है ये मृदा अपरदन का चित्र है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे यहाँ तक आपने पढ़े कि तथा प्राकृतिक तत्व जैसे, प्राकृतिक तत्व जैसे पवन हो गया, उसके बाद हिम नदी, जल मृदा अपरदन करते हैं, ठीक है, जो पवन होता है उसके बाद हिम नदी तथा जल जो है वो मृदा का अपरदन करते हैं, ठीक है। बहता जल जो है, जो बह रहा, ठीक है, बहता जल मुक्ति, मुक्ति का युक्त, उसके बाद बोल रहा है मृदाओं को काटते हुए गहरी वाहिकाएं बनाता है, जो कि मैंने, मैंने अभी आपको तुरंत अभी बताया, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि जिन्हें अवनलिकाएं कहते हैं, और ऐसी भूमि जोतने योग्य नहीं रहती, ठीक है दोस्तों। जिस तरह भूमि में इस तरह का क्रियाएं होती है और उस तरह भूमि जो है जोतने योग्य नहीं होता, उसमें खेती वगैरह कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि इसे उत्खान भूमि कहते हैं, क्या कहते हैं, उत्खान भूमि, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि कहते हैं चंबल, चंबल बेसिन, ये जो चंबल नदी है उसका चंबल बेसिन जो है उसमें जो है ऐसी भूमि को खडरड़ भूमि भी कहा जाता है। उसके बाद बोल रहा है कि कई बार जल विस्तृत क्षेत्र में ढके हुए ढाल के साथ नीचे की ओर बहता चला जाता है, जो कि आपको चित्र में अभी अभी दिखाया कि आपका देखिए मिट्टी जो है वो ऊपर से नीचे की ओर घसते जा रहा है, ठीक है। देखिए ऊपर से नीचे की ओर घसते जा रहा है, ये अब कुछ यदि और ज़्यादा से ज़्यादा पानी बहेगा तो ये पूरा भाग जो है यहाँ से यहाँ ये कट के इधर नीचे गिर जाएगा, ठीक है दोस्तों, ये कट के नीचे गिर जाएगा, बस ये मिट्टी खत्म हो गया। तो उसी तरह वही यहाँ पर बोल रहा है कि यहाँ नीचे की ओर बहता चला जाता है। उसके बाद बोल रहा है कि ऐसी स्थिति में इस क्षेत्र की ऊपरी मृदा घसकर जो है जल के साथ बह जाती है, जो कि मैंने अभी अभी आपको बताया, और इसे चादर अपरदन, इसे चादर अपरदन उसके बाद बोल रहे कहा जाता है, ठीक है, चादर अपरदन कहा जाता है। और पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र के मृदा को उड़ा ले जाने की प्रक्रिया। अब देखिए पवन का बात बोल रहा है, ठीक है। अब मैं जो है पहले पेज में आपने पढ़ लिया जल के कैसे कि जल के जल से कैसे मृदा का अपरदन होता है। अब देखिए पवन द्वारा कैसे होता है। पवन द्वारा जो है वो मैदान तथा ढालू क्षेत्र के मृदा को उड़ा ले जाता है। जब भी कभी आंधी बरसात आता बहुत ज़्यादा तो देखिएगा बहुत ज़्यादा धूल उड़ रहा है, ठीक है। उसके बाद उससे मृदा का क्या होता है, अपरदन कहा जाता है। इस प्रक्रिया को पवन अपरदन कहा जाता है, ठीक है। और कृषि के गलत तरीकों से भी मृदा अपरदन होता है। यदि कृषि हो रहा तो उसका भी सही कोई तरीका होता है, ठीक है। यदि गलत तरीके से यदि कृषि किया जा रहा है तो उसमें भी मृदा का अपरदन होता है। उसके बाद बोल रहा है कि गलत ढंग से हल चलाने जैसे ढाल पर ऊपर की नीचे की ओर हल चलाने वाहिकाएं बन जाती है, ठीक है। ऊपर जहाँ तहाँ यदि हल चला दिया तो क्या हो जाता है, वाहिकाएं निकल जाती है, जहाँ से पानी निकलता ही रहता है और पानी निकलता है तो मिट्टी को बहा के ले जाता है, ठीक है। तो इसमें भी क्या होता है दोस्तों, मृदा का अपरदन होता है। और जिसके अंदर में बहता पानी आसानी से मृदा का कटाव करते रहता है, मतलब मृदा को काट के और ले जाता है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है यहाँ कि ढाल वाली भूमि, ठीक है, ढाल वाली भूमि जो है उसमें ढाल वाली भूमि पर सर्वोच्च रेखाओं के समांतर समांतर क्या होता है, हल चलाने से ढाल के साथ बहाव, ठीक है, ढाल के साथ बहाव, तो जल के साथ बहाव, ठीक है, के साथ बहाव की गति घटती है और इसे सर्वोच्च जुताई कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। इसे क्या कहा जाता है, सर्वोच्च जुताई। उसके बाद बोल रहा है कि ढाल वाली भूमि पर सोपान बनाए जा सकते हैं, ठीक है। ढाल वाले जो भूमि होता है, जहाँ पर ढाल होता है थोड़ा ऊंचा होता है, ठीक है, उस तरह भूमि में क्या होता है दोस्तों, सोपान बनाया जा सकता है। और सोपान जो है वो कृषि अपरदन को नियंत्रित करती है, ठीक है। आप लोग देखे होंगे अपना अपना खेत में, जैसे कि कहीं भी आप जहाँ जहाँ आप लोग रहते हो, आप लोग खेत तो देखे ही होंगे, ठीक है। तो देखिएगा आपका खेत में क्या होता है दोस्तों, साइड साइड करके जो है मिट्टी को उठा उठा के घेर देता है, ठीक है। तो वो क्या होता है दोस्तों, उसको सोपान हम लोग अपनी भाषा में कह सकते हैं, ठीक है। तो उसको जो साइड साइड उठा देता है ताकि जो है ये खेत का पानी दूसरे खेत में ना जाए या फिर बहा के ना जाए, ठीक है। उसको क्या कहते हैं दोस्तों, सोपान कहते हैं, जिससे कि मृदा का अपरदन नियंत्रित रहती है, मतलब मृदा जो है कहीं और बह के नहीं जाता, उसी जगह में रहता है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है यहाँ कि पश्चिमी और मध्य हिमालय में सोपान और सीढ़ीदार कृषि काफ़ी विकसित है, ठीक है दोस्तों। जो पश्चिमी भाग है और मध्य हिमालय भाग है वहाँ क्या होता है, सोपान होता, मतलब जिस तरह मैंने अभी आपको एग्जाम्पल बताया सोपान की तरह। उसके बाद सीढ़ीदार, ठीक है दोस्तों, सीढ़ीदार आप लोग खेती इधर नहीं देखोगे, ठीक है। दूसरा आप जो है दूसरे शहर जैसे कि पश्चिमी पश्चिमी क्षेत्र हो गया, उसके बाद मध्य हिमालय, उस वो सब जगह में देखोगे कि सीढ़ीदार सीढ़ी की तरह खेती बना बना के मतलब जो है हल चला चला के उसके बाद उसमें खेती होता है, ठीक है। तो उसके बाद बोल रहा है काफ़ी विकसित है और बड़े खेतों को पट्टियाँ में बांटा जाता है। जो बड़ा खेत होता है दोस्तों उसको पट्टी में बांट देता है। जैसे कि बहुत बड़ा क्षेत्र है, जितना बड़ा खेत है उसको क्या करता है पाँच छः भागों में या फिर आठ भागों में, ठीक है। आप लोग समझ रहे होंगे मैं जो बोल रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। बीच में एक जो है पूरा बड़ा मिट्टी का जो है बांध देता है, उसके बाद फिर साइड साइड करके मतलब एक खेत को चार पांच पार्टों में बांट देता है, ठीक है। बांटने के बाद में उसमें खेती होता है, तो खेती करता है तो इधर का पानी इधर नहीं जा पाता है, इधर का पानी इधर नहीं जा पाता है, ठीक है। तो उसके बाद बोल रहा है कि फसलों के बीच घास की कटाई, घास की पट्टियां उगाई जाती है। जितने भी फसल है उसके बीच में क्या होता है, घास की पट्टियां भी उगा दिया जाता है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि ये पवन द्वारा ये पवन द्वारा जनित बल को कमज़ोर करती है और इन तरीकों से पट्टी कृषि कहते हैं, ठीक है। इन तरीके से जो होता है उसको किस तरह कृषि करते हैं, पट्टी कृषि, ठीक है। उसके बाद पेड़ों को कतारों को लगातार रक्षक, जैसे कि मैंने आपको बताया कि पेड़ की पेड़ जो लगाता है दोस्तों उसमें जो पेड़ लगाता है तो अंदर तक पेड़ का जड़ चल जाता है और जो जड़ है वो जड़ क्या होता है दोस्तों, मिट्टी को अच्छी तरह से अंदर से बांध के रखता है, ठीक है। तो वही यहाँ पर बोल रहा है, तो पेड़ों की वही यहाँ पर बोल रहा है दोस्तों कि पेड़ों की जो है कतार को लगाकर रक्षक मेखला बनाना भी पवन के गति को कम करता है, ठीक है, पवन की गति को कम करता है। और इन रक्षक पट्टियों का पश्चिमी भारत में रेत के टीलों के अस्थायीकरण में महत्वपूर्ण योगदान रहा है, ठीक है। उसके बाद आगे है दोस्तों, यहीं तक आपका आज का समाप्त हुआ दोस्तों। अब आपका दोस्तों भूगोल का जो पहला अध्याय है वो आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है, ठीक है दोस्तों। भूगोल का आप लोगों का पहला जो अध्याय है संसाधन एवं विकास, ये आप लोगों का कंप्लीट हो चुका। अब जो आपका नेक्स्ट क्लास होगा इसमें इसका आपको क्वेश्चन आंसर बताया जाएगा, ठीक है। जो क्वेश्चन आंसर है, प्रश्न उत्तर, वो आप लोगों को इसके बाद का जो भूगोल का क्लास होगा उसमें बताया जाएगा इसी चैप्टर का, ठीक है, इसी चैप्टर का। तो आप लोग जो है और जो जो पिछले क्लास को नहीं देखे हो उसको जरूर देख लीजिएगा। उसके बाद ये क्लास को आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। और यदि अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबा के चैनल से जुड़ जाइए। और दोस्तों और एक बात आपको मैं कह देता हूँ कि यदि आप लोग अभी तक आप हमारे जो है टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो, जहाँ पर आपको पीडीएफ मिलता है, जैसे कि अब आपका नेक्स्ट क्लास जो होगा दोस्तों वह होगा क्वेश्चन आंसर का, ठीक है। तो क्वेश्चन आंसर को आप लोगों को पीडीएफ में भी दे दिया जाएगा। ये सब तो बुक का है तो आप लोग आराम से बुक में पढ़ सकते हो, लेकिन क्वेश्चन आंसर जो आप लोगों को बताया जाएगा वो यहाँ से आप लोग समझ लीजिएगा। उसके बाद समझाने के बाद में आपको टेलीग्राम का जो चैनल है मैं आपको बता देता हूँ कि कहाँ पर आपको ज्वाइन करना है। वहाँ पर आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगा। मतलब जितने भी आपको यहाँ से क्लास करवाया जाता है सभी का पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। तो वहाँ से आप आराम से पीडीएफ डाउनलोड करके नोट करके लिख सकते हो, ठीक है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ से आपको टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। तो देखिए दोस्तों, आपको कहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करना है। देखिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है, ठीक है दोस्तों। अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है, जहाँ से आप कोई भी ऐप वगैरह कोई भी गेम डाउनलोड करते हो, वहाँ पर जाके आपको ये ऐप को सर्च करना है, प्ले टेलीग्राम, ठीक है दोस्तों। ये ऐप को आप जब आप सर्च करोगे तो आपके पास में इस प्रकार का एक एप्लीकेशन खुल के आएगा। उसको क्या कीजिएगा, आप अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। डाउनलोड करने के बाद में आपको जब उसको जब ओपन कीजिएगा तो ओपन करने के बाद में उसमें आपका मोबाइल नंबर मांगेगा, ठीक है। तो अपना मोबाइल नंबर देके उसको खोल दीजिएगा। खोलने के बाद में आपको ऊपर में एक सर्च करने का स्थान आएगा, ठीक है। सर्च करने का स्थान आएगा, वहाँ पर आपको लिखना है KR Exam. मेरे चैनल का नाम लिखना आपको KR Exam. जब आप इसको लिखोगे दोस्तों तो आपके पास में मेरे चैनल का लोगो इस प्रकार का आएगा, ठीक है। इस प्रकार का लोगो आएगा, उसको आप क्या कीजिएगा, क्लिक कर दीजिएगा। जब आप लोगो को क्लिक कीजिएगा तो आपका नीचे में लिखा रहेगा JOIN, आपको ज्वाइन करने के लिए बोलेगा, ठीक है दोस्तों। आपको ज्वाइन करने के लिए बोलेगा तो वो ज्वाइन बटन को आप क्लिक कर लीजिएगा। जब आप ज्वाइन कीजिएगा तो आपको जितने भी यहाँ से क्लास करवाया जाता है सभी का आपको पीडीएफ और सारा इन्फॉर्मेशन आपको उसमें मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। उसके साथ साथ आपको और एक काम करना है, आप जो है ये नंबर जो आपको नीचे में दिख रहा है, ठीक है, देखिए seven zero nine one seven one nine double one nine, ये नंबर को आप जो है अपने मोबाइल के व्हाट्सएप में आपको क्या करना है, लिखना है हाई, ठीक है, और अपना नाम और नंबर, ये दोनों लिख के, ये नंबर व्हाट्सअप नंबर है हमारे जो ग्रुप का, ठीक है। तो इसमें आप क्या करना है, सेंड करना, आपको सेंड कर देना है कि हाई लिखना है, सिर्फ हाई लिखना है और अपना नाम और नंबर दोनों लिख के आपको सेंड कर देना है। तो आपको हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जोड़ दिया जाएगा, जिसमें भी आपको जो है टेंथ का जो व्हाट्सअप ग्रुप है उसमें भी आपको पीडीएफ वगैरह और सारा कुछ है, जानकारी आपको उसमें भी मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो और आपको यदि इतना आप नहीं कर सकते हो तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो उस लिंक को आप क्लिक करके डायरेक्ट आप व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए बाय।